marwadimedia आप देख रहे हैं। आज है 8 जुलाई 2023 शनिवार का दिन और हिंदू तिथि के अनुसार सावन माह की षष्ठी तिथि है। चलिए नजर डाल लेते हैं आज की बड़ी खबरों पर। शुरुआत कर देते हैं देश की बड़ी खबर के साथ। बड़ी खबर, भारी बारिश के कारण देश के कई राज्यों में टमाटर की कीमतें 250 रुपए तक पहुंच गई है। उत्तराखंड के गंगोत्री धाम में टमाटर 250 रुपए प्रति किलो मिल रहा है। बड़ी खबर तो ये भी है, मैकडोनल्ड्स ने बर्गर से टमाटर को हटा दिया है। कंपनी का कहना है कि सारी कोशिशों के बावजूद भी हमें अच्छी क्वालिटी के टमाटर नहीं मिल पा रहे हैं। कभी गरीबों का खाना बनकर रहने वाले टमाटर के भाव आज आसमान छू रहे हैं। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। राजस्थान से दूसरी वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत शुक्रवार को हो गई है। पीएम नरेंद्र मोदी ने गोरखपुर से वर्चुअली हरी झंडी दिखाकर शाम 4:45 बजे जोधपुर जंक्शन से साबरमती के लिए इस ट्रेन को रवाना किया। इस ट्रेन की खास बात यह है कि यह देश की सबसे छोटी वंदे भारत ट्रेनों में शामिल है, यानी जयपुर समेत दूसरे राज्यों में दौड़ने वाली वंदे भारत में 16 कोच है, लेकिन इस ट्रेन में केवल 8 ही कोच होंगे। वैसे आप अगर इस ट्रेन में यात्रा करना चाहते हैं तो जोधपुर से पाली के बीच 72 किलोमीटर के सफर पर आपको 400 से 800 रुपए खर्च करने होंगे। जैसे चेयर कार का किराया जोधपुर से पाली के लिए 425 रुपए है और एग्जीक्यूटिव कैटेगरी के लिए 815 रुपए किराया है। आगे बढ़ते हैं। Pm Modi आज बीकानेर का दौरा करेंगे। उत्तरी पश्चिमी राजस्थान में पीएम नरेंद्र मोदी का इस चुनावी सीजन का यह पहला दौरा होगा। यहां Pm Modi अमृतसर से जामनगर के बीच 20,000 करोड़ की लागत से बने ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे का लोकार्पण करेंगे और करोड़ों के अन्य विकास से जुड़े कार्यों का भी लोकार्पण करेंगे। वहीं PM Modi Bikaner railway station के रीडेवलपमेंट का शिलान्यास करेंगे। बीकानेर रेलवे स्टेशन को एयरपोर्ट की तरह रीडेवलपमेंट किया जाएगा। इसे तैयार करने में करीब 450 करोड़ रुपए खर्च होंगे। बहरहाल आगे बढ़ना होगा क्योंकि गहलोत सरकार का एक और बड़ा फैसला, सरकार अब अपनी योजनाओं के कॉन्टेस्ट करवाकर जनता को इनाम बांटेगी। वीडियो कॉन्टेस्ट के जरिए हर दिन 2.75 लाख रुपए के नकद पुरस्कार बांटे जाएंगे। सीएम गहलोत ने इसकी शुरुआत कर दी है। इस वीडियो कॉन्टेस्ट में सरकार की 10 फ्लैगशिप योजनाओं के बारे में सवाल होंगे। कॉन्टेस्ट में भाग लेने के लिए लाभार्थी को खुद का या महंगाई राहत कैंपों के लाभार्थियों से 10 प्रमुख योजनाओं पर सवाल जवाब करते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर सरकार को टैग करते हुए अपलोड करना होगा। वीडियो कंटेस्ट के विजेताओं का फैसला जूरी करेगी। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग को इस वीडियो कॉन्टेस्ट का जिम्मा दिया गया है। हर रोज विजेताओं का चयन कर उन्हें इनाम दिए जाएंगे। 1 लाख रुपए तक इनाम जीतने का मौका है।
बाकी 100 लोगों को भी रोज पुरस्कार मिलेगा। कहीं ना कहीं सरकार भी इन वीडियो के जरिए अपनी योजनाओं का प्रचार आम लोगों से करवाने की तैयारी में है। यानी कि आपको एक 30 सेकंड का वीडियो बनाना होगा और उसमें सरकार की योजनाओं के बारे में फायदे गिनाने होंगे और उस वीडियो को 2 सोशल मीडिया अकाउंट पर आपको डालना होगा, जैसे ट्विटर, यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम। और उसके बाद ये जो आपको वेबसाइट दिखाई दे रही है स्क्रीन पर, यहाँ पर जाकर लिंक भी भेजने होंगे ताकि सरकार को पता चले कि आपने कौन से वीडियो बनाए हैं और कौन से प्लेटफॉर्म पर डाले हैं। आगे बढ़ेंगे, एक और बड़ी खबर, सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। मध्य प्रदेश पुलिस में कांस्टेबल के 7000 से ज्यादा पदों पर वैकेंसी निकली है। इसके तहत 10वीं और 12वीं पास कर चुके उम्मीदवार मध्य प्रदेश व्यावसायिक परीक्षा बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, यहां पर जाकर 10 जुलाई तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, सीएम गहलोत ने भी चुनावी साल में युवाओं को एक और बड़ा तोहफा दिया है। इसके तहत राजस्थान में नर्सिंग एवं पैरामेडिकल क्षेत्र में 20,546 पदों पर सीधी भर्ती करने की घोषणा की गई है। आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले राजस्थान के मौसम से जुड़ी बड़ी अपडेट है। मौसम विभाग के अलर्ट के बाद शुक्रवार को राजस्थान के कई जिलों में बारिश हुई। जयपुर, कोटा, पाली, प्रतापगढ़, नागौर, भीलवाड़ा, जैसलमेर, बूंदी, बारां, बाड़मेर समेत कई जिलों में झमाझम बारिश हुई। मौसम विभाग के अनुसार 10 जुलाई तक प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में अच्छी बारिश का दौर यूं ही जारी रहेगा। आज 8 जुलाई को झुंझुनू, बीकानेर, पाली जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट है, जबकि नागौर, जोधपुर, जालोर, हनुमानगढ़, चूरू, बाड़मेर, सिरोही, राजसमंद यहां पर कहीं पर मध्यम तो कहीं पर तेज बारिश की आशंका है। राजस्थान के शेष हिस्सों में भी आज हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। वैसे भारतीय मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों में बिहार और तेलंगाना को छोड़कर देश के बाकी सभी राज्यों में तेज बारिश का अलर्ट जारी किया है। जम्मू कश्मीर में भारी बारिश और खराब मौसम के चलते अमरनाथ यात्रा को रोक दी गई है। एक और बड़ी खबर है, रिलायंस जियो के फीचर फोन जियो भारत 4G की सेल शुरू हो गई है। इसे 3 जुलाई को 999 रुपये में लॉन्च किया गया था। इस फोन के लिए कंपनी ने 123 रुपये का टैरिफ प्लान भी पेश किया था। इसमें 14 GB data यानी कि 0.5 GB data हर दिन मिलेगा, जो 28 दिनों तक चलेगा। बड़ी बात यह है, इस फोन से आप UPI payment भी कर सकेंगे और जियो सिनेमा, जियो सावन जैसे एंटरटेनमेंट ऐप्स का भी इस्तेमाल कर सकेंगे। यही थी आज की बड़ी और महत्वपूर्ण खबरें। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आप अपडेट रहे बड़ी खबरों से। धन्यवाद।